हेलो एवरीवन, आज है 12 फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Bank Of Baroda के बारे में। एक सौ सत्तर रुपए का ये शेयर है और वीडियो में हम उसके बारे में बातचीत भी करेंगे कि खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, वो भी हाल फिलहाल में जिस तरीके की सिचुएशन है उसको ध्यान में रखते हुए। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो एक सौ सत्तर रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है Bank Of Baroda का। और जैसे ही खबर आई थी कि भैया Bank Of Baroda को एमएससीआई इंडेक्स में इंक्लूड कर लिया गया है, शेयर भागा था उस दिन। आप देखिए यहाँ पर 173 तक गया, लेकिन बाद में धीरे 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 टूट कर ये जहां था वहीं पर ये क्लोज हो गया। अच्छी खबर जरूर थी और बेहद ही बेहतरीन खबर है, जिसका भैया इफेक्ट देखने को मिलना भी चाहिए लॉन्गर रन में, क्योंकि भैया MSCI Morgan Stanley index में भैया जिसको जगह मिलती है वहां पर ऑलरेडी हमें इंक्लूजन ज्यादा देखने को मिल ही जाता है, ये बड़ी बात है यहाँ पर। लेकिन देखो अभी बैंकिंग सेक्टर में कुछ चीजें हैं जिसके बारे में जानना समझना जरूरी है, और सबसे बड़ी बात है रेपो रेट। देखिए आरबीआई ने रेपो रेट में बढ़ोतरी करी है, वो कहीं ना कहीं जिसका मतलब ये है कि लोग जो है वो लोन थोड़ी सी कम लेना पसंद करेंगे आने वाले दौर में, मतलब कम हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा आरबीआई ने ये भी कहा है कि वो जो रेपो रेट है वो शायद आगे भी बढ़ा सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं बैंकिंग सेक्टर को शॉर्ट टर्म के लिए हैम्पर करेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए मुझे लगता नहीं कि दिक्कत होगी Bank Of Baroda को, क्योंकि Bank Of Baroda एक अच्छी पोजीशन में नजर आ रहा है। और देखो पीएसयू डेफिनेटली मैं मानता हूं कि आने वाले दौर में अच्छा परफॉर्म करेगा, अच्छी बात जरूर है, लेकिन थोड़ा सा और फर्दर करेक्शन मुझे लगता है कि यहाँ पर देखने को मिलेगा और इसी फर्दर करेक्शन में नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके बनेंगे। कहाँ पर बनेंगे उसके बारे में हम बात करें उससे पहले देखा जाए तो भैया लार्ज कैप शेयर है, नब्बे हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है और वॉल्यूम्स भी देखें तो साढ़े तीन करोड़ का है। बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं, जो कि अच्छी बात है कि काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं भैया। कंपनी ने लास्ट क्वार्टर दिसंबर में अच्छा रेवेन्यू भी कमाया, अच्छा प्रॉफिट भी कमाया, ऑल टाइम हाई है ये। तेईस हज़ार पाँच सौ करोड़ से भी ज़्यादा के इनके रेवेन्यू रहे, तीन हज़ार आठ सौ पचास करोड़ से भी ज़्यादा के प्रॉफिट रहे, जो कि बहुत अच्छी बात है। पिछले साल ये प्रॉफिट दो हज़ार दो सौ करोड़ के थे, मतलब बहुत बड़ा जंप आया है। रेवेन्यू भी अगर आप देखो तो सत्रह अठारह हज़ार करोड़ के रेवेन्यू तेईस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा के देखने को मिल रहे हैं। बेहतरीन चीज़ है ये। कंपनी को लेकर देखा जाए तो प्रमोटर के पास बहुत बड़ी होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है यहाँ पर? गवर्नमेंट है, सरकारी बैंक है ये, जाहिर सी बात है। दूसरा सबसे बड़ा सरकारी बैंक है एसबीआई के बाद यही है, जो काफ़ी बड़ा बैंक है ये। और एक भी शेयर इनका गिरवी नहीं, जाहिर सी बात है सरकार के शेयर्स गिरवी नहीं होते हैं। 39 म्यूचुअल फंड स्कीम्स का पैसा लगा है और इतना ही नहीं, एलआईसी का हेल्थ प्लस यूनिट फंड भी 3.75% की होल्डिंग लेकर बैठा हुआ है। Bank Of Baroda अगर देखने की कोशिश करें तो according to money control user 14% लोग कह रहे हैं कि बेचो, 86% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। बैंक में अगर हम देखेंगे तो इनके रेवेन्यू में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिली थी 2020 तक, लेकिन बाद में थोड़ा सा दो साल इनके लिए खराब रहे, लेकिन ये अभी और बड़ी रफ्तार से उछलेंगे क्योंकि भैया बहुत तेज़ी से इनके रेवेन्यू में बढ़ोतरी हमें देखने को मिल रही है। दो फाइनेंशियल ईयर 2023 में इनका जो रेवेन्यू होगा वो कम से कम नब्बे हज़ार करोड़ के आसपास होगा, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाता है। प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो बढ़ तो रहे हैं, 7,700 करोड़ का प्रॉफिट 2022 में था और ये अभी और बढ़ेगा क्योंकि लास्ट क्वार्टर में 3,800 करोड़, मतलब बहुत बड़ा रेवेन्यू प्रॉफिट होता है ये। तो 2023 में अब तक का सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट ये आपको दिखाता नजर आएगा। और जहां तक बात करें इस कंपनी को लेकर, तो कंपनी में सबसे पहले डिविडेंड के पे अगर हम नजर करें तो देखिए 2017 में पे किया था, बाद में 2018, 19, 20, 21 तक पे नहीं किया इसने डिविडेंड, लेकिन 22 में पे करना शुरू किया टू रुपीज़ एटी फाइव पैसा। 23 में भी पे करेंगे ये, ठीक है, जून महीने में हर साल पे करते हैं, इस बार भी जून महीने में ही पे करेंगे, यही एक्सपेक्टेड भी है इनसे। Bank Of Baroda देखने की कोशिश करें तो भैया 11 का इसका पी रेशो है, सेक्टर पी 21 का है, सस्ता जरूर है ये, और इसीलिए 88% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। देखिए मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन 170 पे नहीं, मुझे लगता है कि यहाँ से थोड़ा सा और फर्दर करेक्शन बनता है, और कहाँ पर बनता है करेक्शन तो वो बात को उससे पहले शेयर होल्डिंग पे नजर करें तो 63.97% होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 10.87% है म्यूचुअल फंड्स के पास, और म्यूचुअल फंड के पास पहले 11.55% की होल्डिंग थी, वो घट के 10.87 पर आई है। डोमेस्टिक ने भी बेचा है, 7.36% की जो होल्डिंग थी वो घट के 6.82 पर आई है, लेकिन बहुत बड़ी खरीदारी जो जिसने करी है वो है एफ आईज। 8.93% की होल्डिंग बढ़ के हो चुकी है 10.23, मतलब कि म्यूचुअल फंड्स और डोमेस्टिक ने बिकवाली करी है, एफ आईज ने बहुत बड़ी खरीदारी करी है। रिटेल की अगर हम बात करें तो थोड़ी सी बिकवाली हुई है, एट, एट पॉइंट नाइनटीन परसेंट की होल्डिंग जो है वो 8.11 पर आ गई, और रिटेल इन्वेस्टर की स्पेसिफिकली बात करें तो 6.50% की होल्डिंग घट के 6.25 पर आई। तो रिटेल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर बिकवाली करी है, म्यूचुअल फंड्स ने बिकवाली करी है, डोमेस्टिक ने बिकवाली करी है, एफ आईज ने काफी अच्छी खरीदारी यहाँ पर करी हुई है। देखिए Bank Of Baroda डेफिनेटली एक अच्छा बैंक है, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके की इंटरेस्ट रेट बढ़ रहे हैं और जिस तरीके के बढ़ने के आसार हैं आने वाले दिनों में, उसको ध्यान में रखते हुए और जिस तरीके से शेयर प्राइस में बहुत ही कम वक्त में एक बहुत बड़ा बाउंस बैक देखने को मिला है, उसको ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है कि थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पर बनता है, और वो करेक्शन मुझे लगता है कि 150 रुपये के नीचे ये शेयर जाना चाहिए, और अगर वहाँ पर जाता है तो शायद मौके बनेंगे। क्योंकि अगर आप देखो तो 90 रुपये से जो भागना इसने शुरू किया था 193 तक तो गया, लेकिन अब धीरे धीरे करेक्शन दिखा रहा है, बीच बीच में थोड़ी बहुत तेज़ी देखने को मिली लेकिन वापस ही टूट गया, और मुझे लगता है कि शायद थोड़ी सी और फर्दर गिरावट यहाँ पर बची हुई है। ऑलमोस्ट ये शेयर मुझे यहाँ से लगता है कि 12 से 15% की गिरावट आने वाले दौर में दिखा सकता है, क्योंकि मार्केट की जो कंडीशन है वो अभी भी उतनी ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। खास करके अगर हम बात करें तो ग्लोबली जो चीज़ें हैं वो थोड़ी सी टेंस ज़रूर है। ऑयल को लेकर भी अगर हम देखें तो प्रोडक्शन में कटौती करने की बात करी हुई है कई सारे देशों ने, जो बड़े ऑयल प्रोड्यूसर है उनकी तरफ से ये खबरें आई है। उसके अलावा अगर हम बात करने जाए तो इंटरेस्ट रेट काफ़ी बड़ी चीज़ हुई यहाँ पर ज़रूर है। इसके अलावा भैया अदानी वाला मामला भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत परेशान करता नज़र आ ज़रूर मतलब आ ज़रूर रहा है, लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा आपसे कि नज़रें बनाए रखिए। पीएसयूज पे मुझे काफ़ी ज़्यादा भरोसा है आने वाले दौर में और मुझे लगता है कि पीएसयू अच्छा परफॉर्म करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप तब खरीद लें जब काफ़ी हाई प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा हो। मेरे हिसाब से जो खरीदारी के मौके बनेंगे Bank Of Baroda के शेयर में, वो पहले 140 150 रुपए के आसपास बन सकते हैं, तो वहाँ पर आपकी नज़र होनी चाहिए। अभी के लिए थोड़ा सा अवॉइड करिए, खरीदारी करिए तो बने रहिए, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की तो थोड़ा सा अवॉइड करेंगे तो फ़ायदे में रहेंगे, क्योंकि सिचुएशन अभी भी उतनी ज़्यादा संभलती हुई नज़र नहीं आई है। तो Bank Of Baroda खरीदारी करिए, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है 140 150 रुपए के रेंज का आपको वेट करना चाहिए मेरे हिसाब से। इसके अलावा दो और बैंकिंग शेयर है। पहला तो भैया फेडरल बैंक एक सौ बत्तीस रुपए का, हालांकि सर, ये सरकारी नहीं है और प्राइवेट बैंक है ये, और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, ये दोनों ही प्राइवेट बैंक है और दोनों के ही शेयर्स काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन के ऊपर ट्रेड कर ज़रूर रहे हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं फेडरल बैंक या फिर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं, तो जिस किसी बैंक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं उसका नाम कमेंट में लिखिएगा। सबसे ज़्यादा कमेंट जिसकी आएगी अगला वीडियो उसी का होगा। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Bank Of Baroda में आप क्या सोचते हैं उसके बारे में आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा आपको कौन सा बैंकिंग शेयर पसंद है उसके बारे में भी कमेंट के लिख, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। Thank you.